हर महीने आता है जब आपके हिरदय में कभी कोई बात आ जाए कि बाबा आज मेरा मन ये कह रहा है और आपको सुनना है बाबा आपको सिकारना है बाबा आपको मेरे मन की बात जानना है बाबा है बस हाथ में चंदन लगाया बेल पत्री का भाग इस तरह से पकड़ कर शिवज शुन्दरी वाली जुजगा होती है आपको बताया है अशोख सुन्दरी की वाली जगा पर जहां शुवलिंग की साइड पर पहले नमबर की पत्ती का मुख होना चाहिए बस उसको रख दीजिए और उस पर थोड़ी देर आत रख कर अपने हिर्दई की बात मेरे महादेव को दिल से कहकर आ जाईए अगली सुम्बर की अश्टमी या अगला प्रदोश या अगली शिवरात्री जवाती है मेरा महादेव आपकी मनों कामना का भा प्रदोश प्रदोश बन सके तुमारे पास में शिवालय हो या बेलपत्री का भरक्ष वहाँ दीप दान अवश्य करना चाहिए अब एक बात का इस्तमरण आपको रहे थोड़ा सा अगर किसी कामना के वश्य अगर हम दीप लगा रहे हैं या हमारे मन में कोई भावुद्पन है और हम बाबा से कहना चाहते हैं कि बाबा मेरा ये कारे है आप पून करिए लाग तो फिर शुमंदिर में भी लंबी बाती का दीप आप प्रदोश या सुमार की अश्कमी या सुमार या आप शिवरात्री को बाबा से निवेदन करकर लगा सकते हैं हां विशेश जब कोई एक बहुत बहुत बढ़ी बात हो और आपके कारे में कहीं अटकल हो रही हो तो एकी दीप में दो बात हैं षिव और शक्ति लंबी बाती बनाए शिव और शक्ति के नामसे तो बाती एक सान एक दीप में भी लगा सकते तो पर कब जब भीशेश कोई आपका कारे हो रूम अड्ट कर रह भी आप नहीं कर रहे हो तो दो बाती का भी प्रयोग आप कर सकते ऐसे शिव शिव शंकर भगवान को धतूरा तब चड़ाना चाहिए उसका विशेश ज्यान रखें यह से शिवरक्त्री है प्रदोश है या पुम्बार है या कोई विशेश आपका उस्तव है तो आप शिव जी को धतूरा चड़ा सके या विशेश कोई बिमारी ऐसी लग चड़ाया जाता है जटूरा चड़ाने का भी एक करम है हल्दी में भिंगोकर जटूरा चड़ाया जाता है लच्छमी के लिए चंदन में भिंगोकर जटूरा चड़ाया जाता है आयू की व्रद्धी के लिए अभीर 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 एक सफेद कलर का बौडर होता है अभीर गुलाल में अभीर डलता है, चमकदार आपने लेखा होगा, अभीरोगी का, तो अभीर में धतूरा जो डुबो कर चड़ाया जाता है, अभीर को लगा कर चड़ाया जाता है, वो रोग मुक्ती का, काई के लिए होता है, रोग मुक्ती, रोग की मुक्ती, धतूरे का भी किस् बहुत भारी रोग है, बेमारी लग गई है, डॉक्टर अपना काम कर रहे हैं, घरता व्यक्ति बहुत बेमार हालत में पड़ा हुआ है, तो बेलपत्री के ब्रक्ष के नीचे भी शिवलिंग का निर्मान करकर एक घतूरा समर्कित करा जाता है, जिसके रोग से मुक्ति होती ह उसमें ना तो हल्दी लगाई जाती है, ना चन्दन लगाया जाता है, ना भीर लगाया जाता है, केवल बतूरा से जिसके जीवन में हमेसा काटे ही मिलें, बेटी बड़ी हुई, तो घर में माईके में दुख देखा, और माईके से गई सुस्राल में, तो सुस्राल में पती को बहुत कुछ काम कहलओए दंदे खोलबाए पर वह पती पारबर छोड़ करा गया बारबर तकली भारबर कुश्त भोग रहा है पिर थोड़े दिन काम करता हुआ मोई प्र पर बैपार में बढ़ता है फिर ज़ोड़ तीन दिन में जो शूल मुझे समरपित करता है उसके जीवन से मैं शूल अठा देता वो तीन दिन लिखें स्कंद पुरान महाराज बेसाक महिने में जो प्रदोश आती है बेसाक के महिने में बहुत ध्यान से सुनना भाई जो अपनी जिंदगी से बहुत तंग आ गए हो परिशान हो गए हो कष्ट में जीवन जी रहे हो बहुत दुखी हो गए हो उनके लिए यसकंद पुरान का चरित्र फिर मिले ना मिले आप्रेम से सुनना भाई उसके पहला बेसाक महिने की प्रदोश चाहे वो सनीचरी प्रदोश हो चाहे रविवार की हो सोंबार की हो मंगल की हो बुद्वार की हो गुरुवार की हो शुकरवार की हो शनीवार की हो कोई विवार की हो पर बेसाक महिने की प्रदोश प्रदोष काल में शाम का समय सूर्य दूब रहा हो बस दूबा ही हो और उस समय पर सूर्य के डूबन के तुरंत बाद बाबा को धतूर के साथ में बेल पत्री ना चड़ाते हुए बेल पत्री के ब्रक्ष के साथ काटे बाबा के शिवलिंग पर समर्पित करे जाते हैं महाराच अपनी जिंदगी में अर्चनों को हटाने के लिए फिर आप जिस वेपार में उतरें जिस नोकरी में उतरें आप दिल से करें आपको तरक्की मिलेगी आप हार नहीं सकते नीचे नहीं आसाथ उन्नती पर ही चड़ेंगे एक विशाक मास की प्रदोश दूसरा शिवरात्री के दिन मध्यान का समय माराज जो बड़ी शिवरात्री होती है माग की बड़ी शिवरात्री के अंतरगत मध्यान का समय में दोपाहर के फीक बारा वजे चाय पिर वो कोई भी दिन हो माराज शिवरात्री जिस दिन पढ़ रही हो उस दिन भी धतूरे के साथ बाबा को साथ काटे बेलपत्री के व्रप्च के समर्पित होते हैं मारे इसमें आप ये वाले जो काटे हैं जो शिवरात्री के दोपाहर बारा वजे वाले हैं अगर कोई मदिरा पीने वाला हो वैसन में डूबने वाला हो कोई जुआ खेलने वाला हो कोई गलत वैश्या व्रत्ती करने वाला या अपने मार्गत से विचलीत कोई व्यक्ती है उसक दोतिय शूल में वहां धारण करता है, तरतिय शूल, फीसरा शूल, जो वर्णन करा गया, महराज, भगवान, स्रावन के महिने में, स्रावन के महिने में, जो भी दूसरा सुमबर पड़े, जो भी पड़े, स्रावन के महिने का जो दूसरा सुमबर होता है, उस दूसरे सुमबर में, रात्री के समय पर, अर्थात शास्तर अब घड़ी और पल का इसमन करेंगे तो रातरी के बजेंगे दस से बारा बजे मारें दस से बारा के बीच में धतूरे के साथ बाबा को शूल समर्पित होता है महाराज ये भी हमारी बांधाओं को हमारी तकलीफों को वेपार विसाय के लिए नौकरी सर्विस के लिए बहुत सारे एक्जाम में पेट लिए गवर्रमेंट एक्जाम के लिए बेट लिए नहीं हो रहा ये तीन बार मेरे शंकर को बेल पत्री के ब्रच के शूल समर्पित होते हैं उ वो उससे अपने को सुप्राप्त का कि बाबा बोलेनाथ जी के नए नशुरू से जो प्रगट हुआ वो रुद्राक्ष का पोधा है माता पारवती के नए नशुरू से जो प्रगट हुआ वो बेलपत्री का पोधा है और उमा और महेश जिस महेश के वंसज हैं महेश्वदी जिनकी बारा खाम प्रकटी है भगवान महेश के द्वारा वो महेश उमा उमा और महेश का जो चरित्र है कि उमा और महेश का जब प्रागट हुआ उमा और महेश जब दोनों आनंद में विवहोर होकर जब चलते हैं और दोनों के बेठने से तप मुद्रा से जो पोधा उत्पन होता है वो शमी का पोधा शमी का पोदा, तो एक बात द्यान रखिए, शिवजी के द्वारा जो निर्मित हुआ, उसमें कोई शूल नहीं है, उसमें कोई काटे नहीं है, पारवती के द्वारा जो निर्मित हुआ, बेलपत्री का पोदा, उसमें काटे हैं, और पारवती के मिलन से भी जोत्पन हुआ ह शंकर के साथ में उसमें भी खाटे शमी के पोद्य में भी खाटे शमी के विरत्च्छ में भी खाटे तो पारवती जी इसकंद पुराण में प्रिश्ण कर रही है भोले नाट जी से कि प्रभू मुझे ये वताओ कि आपके द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूलता नहीं पर मेरे द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूल क्यों आया है उसमें काटा क्यों आया है थोड़ा सा माता हूं मेरी जीजी हो आपको थोड़ा बुरा तो लगेगा इस प्रसंग को सुनकर पर लग जाए पर आज कथा निकली है तो सुन लो कि शिवजी जिस रुद्राक्च को उत्पन कर रहे हैं उसमें शूलता नहीं है पर पारवती जी जो संग में मिली है उसमें भी शूलता है और पारवती के द्वारा जो प्रगट हुआ बिल पत्र उसमें भी शूलता है तो बागवान महादेव बोलते हैं पारवती मैं तुझ तेरे हिर्दाएं में कोई बात चुब है शूल लगे तो मुझे ठीक नहीं लगेगा नहीं नहीं आप कही है प्रभू मैं सुनने के लिए तैयार हूं आप तो बोलो कि कारण क्या है भगवान करते हैं पारवती बसंतर इतना है नारी का जो सुभाव होता है इस तरीका जो सु दूल बहुत होते हैं जेठानी ने ये कर दिया देवरानी ने ये कर दिया तुमारी मम्मी ये बोल दी तुमारे पापा ने ये कर दिया तुमारे बहनों ने ये कर दिया तुमारे भाई ने ये कर दिया तुमारे रिश्तदार ने ये बोल दिया ये नारी के लिए तर ये श अराधना में ने करी, और जितना अराधना दिल से आपने करी उतनी अराधना दिल से में ने करी, फिर इसमोग से कहा से आ गchat? भगवान शिभर बोले बस पारवती बात इतनी सी है कि जब मैं अराधना करने बैटता हूँ मेरी दृष्टी में संमुक में कुछ नहीं होता! जब तू अराधना करने भी बेटती है ना तो तेरी चित्त ब्रत्ती में कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में कोई शूल आई ही जाता है कई माताओं की आदत देखी साथ भगवान की सेवा करने बेटी है तो भी भीतर थोड़ा सा शूलता भरी हुई है माहराज बताओ इतने सारे भगवान इकटे कर लिए मैंने बोला तब उसे कि वहां रख ले थी बताओ इतने सारे यहां पर लाकर रख दी है अब इसकी सेवा करना पड़ रही है अब ये करना पड़ रहा है परिशार लेने के लिए रसोई घर में गई बगवान का भूग लगाने के लिए तो उसमें भी शूलता आ गई इपते घंटों से मैं समान डोन रही फिरीज में मिली नीरा में रखे गई थी बगवान जाने कहां चले गई बगवान उको वस्त्र पिना रही है तो शूलता है अलमारी काडर अज़ कोला इसमें मैंने समान रखा ता नाज़ने बगवान का शंगर कहां चले गई पौन ने हाथ लगया फिर शूलता आ गई बहुजन करने वेठे तो शूलता है कोई कारे के लिए जा रहे हो तो शूलता है अर्दात कहीं ना कहीं नारी के जीवन में शूलता बड़ी हुई है और पारवती जब तुम भजना करो तप करो साधना करो भकती करो उसमें शूलता नहीं हो ना जो पारवती जी ने खहा बोले ना तो क्या आप मुझे स्विकार नहीं करेंगे बिलपत्री के रूप में क्या मुझे स्विकार नहीं करेंगे शमी पत्र के रूप में पद्म पुरान इसकंद पुरान लिंग पुरान नरवदा पुरान और श्यू महा पुरान यह सारी पुराने वर्णन करती है पारवती जी का खंड आनंद वर्षत कर रहा है वर्णन कर रहा है पारवती खंड वर्णन कर रहा है सती खंड वर्णन कर रहा है उमा सहीता वर्णन कर रही है क्या आप मेरा ये बेलपत्र का सुरूप आप धारण नहीं करेंगे इसमें शू क्या तरीका प्रसंद करता है अपने मन की अभिराशा रख कर तुम्हें जो चाहिए करकार आप लोगों ने भी पढ़ाई करी होगी हमने भी करी एसा रहता उसमें नोक रहती है या पेंसिल उसमें भर देते और उससे इसा पेंच घुमा घुमा के उसको कस देते वह ऐसा रख घुमा थे एक जैस घुमा बन जाता दया कि जड नोक होटी है सूब ही रहती है और एक जगा पर रहती है उसी तरह इस मन को इस दिल को एक में लगां कर रखो बाकी की सब दुनिया में घुमत है जा दिल एक में लगा कर वेढ़ गाई चित परक्तिना चूटी जाए भगवान का बजन चूटे उसका इसम्ण न चूटे यह बस्तू में यह समान यह साहटी यह सत्थ सबस जाने वाली जहां बेठे हो उस मन को वहां लगाँ हम तो यहांpak करते हैं यहां तक करते हैं होटल में जाओ तो दिल होटल में लगा लो होटल में जाओ तो दिल होटल में लगाओ, खाने में लगाओ, बफेट में जाओ तो बफेट में लगाओ, साधी में जाओ तो तुड़ा रिस्तिदारों में लगाओ और अगर सञ्संग में आओ, तो मेरे भोले नाट में लगाओ, दिल लगाना ना भूलिएगा, पर मातमा को थोड़ा समय, जितना दे रहे हैं, तीन घंटा, दो घंटा, एक गंटा, आदा घंटा, जितना हम भगवान को देना, उतनी देर भगवान में चित्त होना चाहिए, उतनी तर भगवान में मन लगाना चाहिए पर ना जाने दुनिया के लोग कहा चले गए वा मोबाइल ने सब हटा दिया हर पंदरा मिनिट में यह सी याद आए ने वाटसप खोल के वेड़ जा आप इस त्रपुंड तीन देखा का दर्शन भगवान विष्णू के मस्तक पर भी कर सकते हैं आप यतीन देखा का दर्शन स्वयम भर्मा के मस्तक पर भी कर सकते हैं आप यतीन देखा का दर्शन स्वयम भगवान कृष्ण के मस्तक पर भी कर सकते हैं श्रीजी बाबा के मस्त पर भी कर सकते हैं इस तोंडका दर्शन दस अंतर इतना है शिव जो त्रीकुंड लगाएएं वह आड़ा है אנחנו इस तिवुमाला में जो तिरुपति भाबा का पन दर्शन करते हैं जो तुमिन लगाए हैं वह खड़ा है दो सफेथ बीच में लान। मेरे श्रीजी बाबा ने भी अपने मस्तग पर तेपरों धारण करकर रखा। मेरे श्रीजी बाबा ने भी अपने अपने